स्वागत है आप सभी का आपके इस YouTube channel study with Rudra. दोस्तों, प्राथमिक शिक्षक भर्ती उत्तर प्रदेश 2024 पदों की जो एक आपने कई यूट्यूब चैनल पर देखा है कि पद बताए जा रहे हैं कि बहत्तर हज़ार प्लस पद आपको प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालयों के शिक्षक के लिए मिलने वाले हैं। और क्या है उत्तर प्रदेश सरकार की रणनीति कि वह शिक्षक भर्ती के लिए कितना पॉजिटिव है और क्या आप देख सकते हैं और 2024 में आने की कितनी उम्मीद है, इसके बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, आपने देखा होगा जुलाई के समय, जुलाई जून के समय हमारे जो शिक्षा मंत्री जी थे संदीप सिंह की के द्वारा एक बयान दिया जाता है जिसमें बताया जाता है कि हमारे पास शिक्षक छात्र अनुपात बराबर है। लेकिन उसके बाद से आपने देखा है कि अभी तक किसी भी प्रकार का कोई बयान नहीं आया है कि ये बताया जाए कि शिक्षक छात्र अनुपात बराबर है, जहाँ तक मुझे याद है। दोस्तों, ये वो समय है, वर्तमान में जनवरी आप चल रहा है, जनवरी के 20 दिन में आपको शिक्षा सेवा चयन आयोग पूरी तरह से कंप्लीट दिखेगा। पहली बैठक भी होगी, कैलेंडर भी आएगा। दोस्तों, जो बहत्तर हज़ार की जो बात चल रही है, हाँ बात चल रही है, सुगबुगाहट तो आ रही है कि हाँ कुछ हो सकता है। आपने एक बात का ध्यान जरूर आपने दिया होगा या फिर नहीं दिया होगा, आपको याद दिला देता हूँ मैं कि भारत देश में हर प्रदेश और यूटीज़ में भी, केंद्र शासित प्रदेश में भी आप देख रहे होंगे छोटी मोटी या फिर बड़ी शिक्षक भर्ती का अनाउंसमेंट हो रहा है। अभी दादर नागर हवेली आपने देखा होगा, उसमें भी एक शिक्षक भर्ती का अनाउंसमेंट हुआ है, असम में भी हुआ है। ठीक है, धीरे धीरे ये साल 2024 का है, यहाँ पे आपको शिक्षक भर्ती देखने को मिलेगी। कारण क्या है? कारण मैं आपको बता रहा हूँ। ये आदेश है, ये आदेश आदेश है भारत सरकार के द्वारा कि अपने विभाग में जो पद खाली हैं वो भरे जाएं। ठीक है, उत्तर प्रदेश सरकार ने भी कहा है कि किसी विभाग में कितने भी पद खाली हों भरे जाएं। मुख्यतः एन ई पी 2020 का रिव्यू होना है 2025 में, 2025 में रिव्यू होना है, उसके लिए कुछ परिवर्तन होने ज़रूरी हैं। तो आपने देखा कि धीरे धीरे सारे परिवर्तन होते आ रहे हैं और उत्तर प्रदेश में एक लाख से ज़्यादा पद खाली हैं प्राथमिक शिक्षक भर्ती के। तब भी सरकार, कोई भी सरकार वो अपने जो रिक्त पद हैं उनके आंकड़े छुपाती है। बिहार में आपने देखा कि 10 लाख पद खाली थे, चुनाव का समय आया, सब कुछ शुरू, भर्तियां दे रहे हैं, 2 लाख से ज़्यादा भर्तियां करा दी हैं उन्होंने शिक्षकों की। लेकिन आप यहाँ पे एक बात देखिएगा, वो लगातार भर्तियां तो करा रहे हैं, फिर इन भर्तियों के बाद जो एक लंबा सूखा पड़ेगा बिहार में, आप उसकी कल्पना भी नहीं कर सकते। क्योंकि अगर यही भर्ती जो आप लगातार 5-6 महीने में कराते जा रहे हैं, क्योंकि चुनाव है, अगर हर वर्ष एक सीमित भर्तियां दें तो हर साल बच्चे तैयार हो रहे हैं कंपटीशन के लिए, वो उनको भर्तियां भी मिलती रहेंगी और अपना कंपटीशन भी करते रहेंगे। लेकिन आप एक मूड में आकर सारी भर्तियाँ छः सात महीने में देखकर पूरा भर्तियों का सुफड़ा साफ कर देंगे आप भरकर। इससे तो जो आगे आने वाले में युवा हैं उनको काफ़ी लंबा समय का इंतज़ार करना पड़ सकता है। वैसा ही उत्तर प्रदेश में है। उत्तर प्रदेश में एक छोटी या फिर बड़ी भर्ती आती है, उसके बाद एक लंबा इंतज़ार करना पड़ता है। लेकिन आयोग आयोग अब अपने मन मुताबिक काम करेगा। हालांकि सरकार का परामर्श लेना पड़ता है उसको कि हाँ आपकी स्वीकृति बहुत ज़रूरी है। उसके बाद आप देखेंगे क्योंकि उत्तर प्रदेश में सुगबुगाहट है जो कि पिछले पाँच छः सालों में नहीं दिखी आपको, अब वह सुगबुगाहट हल्की हल्की प्रतीत हो रही है। आप कैलेंडर में ही आप फरवरी प्रथम सप्ताह द्वितीय सप्ताह में आप सब कुछ क्लियर हो जाएगा कि क्या है कैलेंडर में, क्या प्राथमिक शिक्षक भर्ती है या नहीं है। मुझे जहाँ तक लगता है कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती और उच्च प्राथमिक शिक्षक भर्ती दोनों के होने की संभावना है। ठीक है, जैसे आपने देखा होगा कि पेट आया था 2021 में, उसके बाद एक लेखपाल की वैकेंसी आई, पेट हाईलाइट हो गया। 2022 के पेट में करीब सैंतीस लाख फॉर्म भरे और 25 लाख लोगों ने पेपर दिया। उसके बाद वैकेंसी नहीं आई। 2023 का पेट की जो लोकप्रियता था वो बिल्कुल पूरी तरीके से डाउन हो गया और 12 लाख लोगों ने पेपर दिया है। और पेट में आप इस बार जो है कुछ वैकेंसी आने की संभावनाएं हैं, ये फिर से हाईलाइट हो जाएगा। वैसा ही इसका हाल होने वाला है। आयोग आया है, वैकेंसी देंगे, वह आयोग के जरिए से वैकेंसी जब आएगी तो ये बी एड बी टी सी बहुत लोग अपनी वैकेंसी की तैयारी करेंगे, क्योंकि आयोग बनने के बाद हर साल कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ पद निकाले जाएंगे। ठीक है, तो जिस प्रकार से ये सारी प्रक्रियाएं होंगी उसके बाद आयोग का कैलेंडर आने के बाद सबसे पहली प्रक्रिया है वो यूपी टेट की होगी, क्योंकि दो सालों से यूपी टेट नहीं हुआ है। बच्चे इंतजार में भी हैं कि यूपी टेट कराया जाए, उसके बाद जो कुछ होना है वो हो। और आप देखेंगे कि यूपी टेट का नोटिफिकेशन के बाद एक वाइब आपको ऑटोमेटिक ही पता चलेगी जिसमें इस समय चल रही है। लोग तैयारी भी करने लगे हैं, कुछ लोग नहीं कर रहे हैं, कुछ लोग को उम्मीद लग रही है कि नहीं आएगी, क्योंकि चुनाव होने के बाद उम्मीद बिल्कुल ज़ीरो हो जाती है। चुनाव से पहले ही सब कुछ होता है। लोकसभा चुनाव ख़त्म हो जाएगा, क्या उम्मीद होगी। लेकिन 2025 में भी कई राज्यों में चुनाव है, जैसे कि बिहार में, और बिहार में लगातार भर्तियां चल रही हैं। और उसके साथ ही आप देखेंगे कि डी ट्रिपल एस बी की वैकेंसी आने वाली है पीआरटी की। राजस्थान में भी सुनने में आ रहा है कि वैकेंसी पीआरटी की आएगी अच्छी खासी पदों पर, और मध्य प्रदेश में भी एक अच्छी खासी वैकेंसी आने वाली है। बिहार में तो पूरा तय है कि अब उस पहले पचास हज़ार था, अब एक लाख के आसपास पदों पर भर्तियाँ बिहार में निकलने वाली हैं शिक्षकों की। उत्तर प्रदेश में जिस प्रकार से एक पुलिस भर्ती बहुत बड़ी भर्ती होती है, उस प्रकार से एक शिक्षक भर्ती प्राइमरी की बहुत बड़ी भर्ती होती है। इससे लगभग आप काफ़ी ज़्यादा वोटर अब संजो कर रखते हैं, क्योंकि विधानसभा चुनाव में शिक्षा मंत्री जी ने एक लॉलीपॉप पकड़ाया था सत्रह हज़ार पदों, उसके बाद उसका कुछ भी नहीं हुआ है। उसी प्रकार अब विद्यार्थी बहुत ही सजग हो चुके हैं, सजग हो चुके हैं और वो इस तरह का अब किसी भी तरह का एक तरह से दिखावटी रूप नहीं देखना चाहते। उनको एक सत्यता चाहिए, वो सत्यता कैलेंडर के ज़रिए ही मिलेगी और कहीं ना कहीं उसमें विद्यार्थी सफल भी हो रहे हैं कि ऐसा ही हो। उच्च प्राथमिक की बीस हज़ार के आसपास वैकेंसी सुनने में आ रही हैं कि ऐसी आ सकती हैं और इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पदों पर आ सकती हैं। जैसे कि आप देख रहे होंगे कि पुलिस भर्ती बावन हज़ार पे आ रही थी, फिर उसके बाद इसको, इसके पद बढ़ाकर साठ हज़ार कराई गई, जो अब तक की उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी पुलिस भर्ती है। वैसा ही उत्तर प्रदेश में भी हो, चाहे हो सकता है, प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री जी चाहे, सॉरी, तो ऐसा हो सकता है कि बड़ी शिक्षक भर्ती वो करा सकते हैं। लेकिन शिक्षक भर्ती कराना बहुत ज़रूरी है कि विद्यार्थियों की भी मांग है और ऐसा लगता है कि शिक्षक भर्ती आपको देखने को मिलेगी। और यह कब तक देखने को मिलेगी? यूपीटेट पेपर होने के बाद, उसके रिजल्ट के बाद आपको ज़्यादा समय नहीं, आप ये सोचें कि समय मिलेगा तो ज़्यादा समय आपको नहीं मिलेगा। और जहाँ तक है जुलाई, अगस्त, सितंबर, ये तीन महीने आपके समझ लीजिए ग्रीन जोन में <laughs> रख लीजिए, चाहे रेड जोन में रख लीजिए, ये तीन माह आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है कि इन्हीं में ही आपकी वैकेंसी कराई जाएगी। और आपकी क्या राय है ज़रूर बताइएगा अपने माध्यम से। और वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और जो भी जानकारी है मुझे मिलती है मैं आपको दूंगा। और शिक्षक भर्ती आए यही सबकी उम्मीद है। जय हिंद, जय भारत।